Good morning, my dear students. Perfection consists not in doing extraordinary things, but in doing ordinary things in extraordinary way. देखे बच्चो, इसका मतलब है कि ये जरूरी नहीं है कि हम हमेशा बड़े बड़े काम ही करें, बलकि हमें अपने हर छोटी-छोटे काम भी सही धंक से करने चाहें, तभी हम अपनी लाइप में परफेक्ट बन सकते हैं. I welcome you all in your SUPW class. Today I will tell you techniques of tying belts. You always come to school in proper uniform. Belt is also a very important part of school uniform. Today I will tell you how to wear belt properly. ये देखिए, ये आपकी school belt है. जब भी आप school के लिए ready होते हैं, तो uniform के साथ अपनी belt भी जरूर लगाते हैं. बैट लगाते समय आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है. सबसे पहले देखिए, हमारे school का logo बना हुआ है. जब भी आप belt लगाएंगे, तो आपने इस बात का ध्यान रखना है. स्कूल का logo बिल्कुल state होना चाहिए. बिल्कुल सीधा. उसके बार आपने ये देखिए. इसको जो आपकी pant की loops है, उसमें arrange करना है. ये देखिए, ये आपकी pant की loops हैं, जिसमें आपने belt को लगाना है. तो आप देखिए, इस तरहें loops में belt को डालेंगे. और इस तरहें से, इस side से देखिए. ये देखिए, इस तरहें आपने यहाँ पर इसको arrange करना है. आप इस belt को अपनी waist के according छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं. अगर आपकी belt loose है, तो देखिए, आप इस buckle से इसको अपने size के according छोटा या बड़ा कर लीजिए. ये देखिए, इस तरहें से, इस तरहें से, आप अपनी side के according, अपनी belt को set कर लीजिए. इस तरहें से, अपनी size के according, belt को arrange करने के बाद, आप इसका hook बंद कर दीजिए. इस तरहें से, अब आप जब भी belt डालेंगे, तो इन सब बातों का ध्यान रखेंगे. एक तो belt आपके waist के size के according होनी चाहिए, और जो इस पर logo बना हुआ है, वो बिल्कुल सीधा होना चाहिए, और जो ये बकल है, वो बिल्कुल center में होना चाहिए. अब एक दूसरी belt देखिए, इस belt की एक side पर बकल है, और दूसरी side पर कुछ holes है, तो देखिए हम इस belt को कैसे set करेंगे. आप इसे ध्यान से देखिए, देखिए, एक side बकल है, और दूसरी side को हम बकल में set करेंगे, उसके बाद जो ये pin है, उसको hole में लगाएंगे, और जो ये belt का extra part है, उसको loop में set कर देंगे. इस तरहें से, तो जब भी आप bet लगाएंगे, तो belt को इस तरहें से अपनी waist के according set करके ही लगाएंगे. तो students, आज आपने belts लगाने की technique सीख ली है, तो अब जब भी आप school के लिए ready होंगे, या कहीं बाहर जाएंगे, तो आपने इस बात का ध्यान रखना है, कि आपने belt अच्छी तरहें से लगाई है या नहीं. Take care, bye students.